नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर यूइस प्रशाद और हिंदी हाइवे में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं आपको सिंधु नदी के तट परस्थित सिंधु घाटी सभिता की नगर योजना के बारे में बताने जा रहा हूँ सिंधु घाटी सभिता विश्व की आरंभिक चार प्रमुक शभिताओं में से एक थी यह एक नगरी शभिता थी चोकि पुरातित्तो विदों के द्वारा सबसे पहले हडपा नगर की खोच की गई थी इसलिए इसे हडपा शभिता के नाम से भी जाना जाता है सिंधु घाटी सभिता का छेत्र अत्यन्त विशाल था यह सभिता जम्मु के अखनूर से लेकर दक्षिन में नर्मदा नदी के तड़ तक एबं पश्चिम में बलुचिस्तान के मकरान समुद्र तड़ से लेकर उत्तर पूर्व में मेरट तक विस्त्रित था आएए अब हम इस सभिता की नगर योजना की विसेशताओं के बारे में जाने हैं सिंधु घाटी या हरपच सभिता की सबसे बड़ी विसेशता इसकी नगर निर्मान योजना है क्योंकि इसका निर्मान एक सुनिशित योजना के आधार पर किया गया था सिंदु घाटी के नगर योजना की पहली विसेश्ता भवनों का सुनो नियोजित निर्मान है इस सभिता के कुछ घर ऐसे हैं जिनके केवल दो ही कमरे हैं और कुछ कमरे तो इतने बड़े हैं कि एकदम महल का रूप लिये वे हैं दूसरी प्रकार के विसाल भवन सामने से 85 फूट चौरे और 97 फूट लंबे हैं इनके आंगन 32 फूट वर्ग के हैं एक खाली जगह 90 फूट लंबी चौरी जिसमें 20 इंटों की तहें आ सकती हो पाई गई है ऐसा लगता है कि यहां के कुछ मकान संभवता मंदिर थे नगर के भवन अपनी शाद्गी के लिए परशिद्ध है घरों का प्रवेश तंग गलियों से हुआ करता था ऐसे मकानों में खिर्खियां बिल्कुल नहीं है ऐसा लगता है कि कुछ कमरों को सुरक्षा की द्रिष्टी से बनाया गया था साजी दिवारें बहुत कम देखने को मिलती है दो मकानों के बीच की जगह को इटों से भर दिया जाता था दिवारें काफी मोटी है संभव है कि यहां के भवन एक से अधिक मंजिलों के रहे हो सीडियों के नीचे कोई खाली जगह नहीं है सीडियां उची और तंग है यहां के भवनों का जैसा निर्मान किया गया है इससे यह अनुमान लगाया जा सकता है कि यहां के लोगों में परदे की प्रथा नहीं थी इस सभिता की दूसरी विशेष्था यहां की सरक व्यवस्था थी इस सभिता की प्रमुक विशेष्था जिसे हम सरक व्यवस्था के नाम से जानते हैं इसे इसलिए विशेस कहा गया है कि यहां की मुख्य सरग 9.15 मीटर चौड़ी थी जिसे पुरा विदों ने राजपत कहा है अनिशरकों की चौड़ाई 2.75 से 3.66 मीटर तक थी जाल पद्धती के आधार पर नगर नियोजन होने के कारण सरकें एक दूसरे को समकोन पर काटती थी जिनसे नगर कई खंडों में बट गया था इस पद्धती को आक्सफोर्ट सरकस का नाम दिया गया है सरकें मिट्टी की बनी थी एवं इनकी सफाई की समुचित व्यवस्था की गई थी कुड़ा इक अठा करने के लिए एक निश्चित दूरी पर गड़े खोदे जाते थे या कुड़े दान रखे जाते थे इस सब्धता में एक सरक के दोनों किनारों पर चबूत्रों के बने होने के प्रमान मिले हैं शायद इन चबूत्रों पर बैठ कर दुकांदार वस्तों की विक्री करते रहे होंगे सिंधू या हडपच सब्धता के नगर योजना की तीसरी प्रमुक विसेश्ता यहां की जल निकास परणाली थी सिंधू घाटी के लोग नालियों के निर्मान में अत्यंत निपुन थे गली कूचे में जल के निकास के लिए इटों की नालिया हैं इनकी लंबाई चौराई विविन प्रकार की हैं कुछ नालिया नौ इंच चौरी और एक फूट गहरी हैं लेकिन कुछ इससे दुगनी बड़ी हैं ये नालिया इटों से धकी हैं और आवस्यक्ता नुसार उन्हें हटाया जा सकता है बड़ी नालियां पत्थरों से बनी और ढकी हैं बर्शाती पानी और घरों के मलमुत्र के बहने के लिए मलकूप बने हैं लंबी नालियों में कुछ-कुछ दूरी पर छेद बने हैं ताकि उन्हें आसानी से साप किया जा सकें नालियों से निकला हुआ कुड़ा सायद वहीं से हटाया जाता होगा लेकिन खुदाई के समय यह जियों कत्यों नालियों के पास पड़ा हुआ पाया गया है इसलिए यह भी अंदाजा लगाए जा सकता है कि सायद कुड़े की सफाई नियमित रूप से नहीं की जाती थी नालियों के मोणों पर तीकोनी इटों का प्रियोग होता था जहां पर दो नालिया मिलती थी वहां पर इटों से द्वारा निर्मित गड़े बने हैं वर्षा और तूफान के द्वारा एकत्र जल को नगर से बाहर निकालने के लिए पक्की इटों की ढखी नालिया बनी हैं ये नालिया जमीन के नीचे हैं प्राह नालिया कुवों के पास गुजर्ती भी बनाई गई हैं इस प्रकार कुवों के जल के गंदा होने का भैवी बना रहता था नालियों की इस प्रकार की अध्भुत विशेष्ता किसी अन्नी समकालिन नगर में देखने को नहीं मिलती हैं कि ओड़पसस अभीता कि चौथी प्रमुक विसेशता वहां के विसाल अस्नानागार है यहां के विसाल अस्नानागार विसेश रूप से देखने लायक है यह चावरस है और उसके चारोत्र बरामदा है यह भी इंटो का बना है बरामदे के पीछे कमरे और रास्ते हैं तैरने के लिए एक तालाब है और बड़े-बड़े कुएं भी हैं इन्हीं से साइद तालाब को भरा जाता था यह जलकुंड 30 फीट लंबा, 23 फूट चौड़ा और 8 फूट गहरा है इसके उपर लकड़ी की बनी एक और मंजिल भी है कुंड के प्रत्ते के कोने में एक सीड़ी है यह असनानागार पक्की इटों का है और एक बूंद भी इसके अंदर नहीं समा सकता है कुंड के किनारे सुंदर इंटों के बने हैं, यह चार फूट मोटे हैं और इंटे खड़िया मिट्टी के साथ लगाई गई है नमी को रोगने के लिए एक इंच मोटे राल के पलस्तर का प्रियोक किया गया है यह विशाल असनानागार आज भी इतनी अच्छे वस्था में है कि ऐसा लगता है कि मानों यह उन्नीश्मी शदी का बना हुआ हो सिंदू घटी सभिता के नगर योजने की पांच में भी सेश्ता अननागार अर्थात अनाज रखने की व्यवस्था थी इस सभिता में 45.72 मीटर लंबा एवं 22.86 मीटर चौड़ा एक अननागार मिला है हडपा के दुर्ग में भी 12 धानी कोठार खोजे गए हैं यह दो कतारों में 6-6 की संख्या में हैं यह धानी कोठार इटों के चबूत्रे पर हैं एबं परतेक का आकार 15.23 मीटर और चौड़ाई 6.9 मीटर है अननागार में हवा जाने की व्यवस्था थी इसका आकार सुद्रीड था हवा जाने की अच्छी व्यवस्था थी और इसमें अन्न भरने की व्यवस्था जो की गई थी वह निशन्दे उच्चिकोटी की थी सिंधू या हडपस सभिता में पकाई हुई इटों का प्रियोग भी एक विलक्षन विजेश्ता है इटे चतुर भुजा कार होती थी उलेकनी बात यह है कि समकालिन मिश्र की सभिता में भी पकी इटों के स्थान पर धूप में सुखाई गई इटों का प्रियोग होता था मेशो पोटामिया में यदि पी पकी इटों का प्रियोग होता था किन्तु काफी सिमित मात्रा में लेकिन यहां यानि शिंदू घाटी शबिता में पकी इटो का ही इस्तेमाल होता था इस प्रकार हम देखते हैं कि हरपा शबिता की सरुपरभुक विसेश्ता यहां की नगर योजन परणाली ही थी अभी मैं आपको सिंदु घाटी सभिता की नगर योजना की विशेष्टाओं के बारे में बता रहा था निसकर्स रूप में यह कहा जा सकता है कि ये विशेष्टाएं हमारे लिए आश्चरी का विशे है कि आज से लगभग साड़े चार हजार वर्स पहले के लोग नगर नियोजन के प्रती कितने जागरूप थे आज हमारे महानगरों में भी वे विशेष्टाएं दिखाई नहीं पड़ती हमने चंडीगड तथा गांधी नगर में नगर नियोजन की नीती तो अपनाई है मैं ऐसा समझता हूँ कि सिंदु घाटी की नगर योजन की प्रमुख विशेष्टाओं को आपने समझ लिया होगा और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हूँ तो आपने लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हाँ एक बात और मेरे वीडियो से जुड़े कॉमेंट्स या अपने सवाल आप मुझे स्क्रीन पर दिखाए गये जी मेल पर भेज सकते हैं धन्यवाद